हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम आपके लिए previous year exam Ntpc me puche gye most important question लाए हैं, जो agragami आने वाले Ntpc और Group d exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये Rrb ntpc stage first 29/3/2016 को फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया प्रश्न है, जिसमें Gk, Gs और जनरल अवेयरनेस के most important question है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज आपका 114वां प्रश्न है कि मंगलयान कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो मंगलयान श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया था, तो इसका राइट आंसर बी होगा। इसरो आंध्र प्रदेश में स्थित श्रीहरिकोटा से मंगलयान को लॉन्च किया था। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि जिमी वेल्स और लैरी सेंगर किससे संबंधित है? तो जिमी वेल्स और लैरी सेंगर एक विकिपीडिया है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि सेशेल्स द्वीप कहाँ स्थित है? जो सेशेल्स द्वीप है हिंद महासागर में स्थित है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। हिंद महासागर में सेशेल्स द्वीप स्थित है। दोस्तों ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इन सब प्रश्नों को आप याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो जो इंटरपोल है उसका मुख्यालय लियोन्स में स्थित है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। तो लियोन्स में इंटरपोल का मुख्यालय है। दोस्तों ये लियोन्स पेरिस में है, तो इंटरपोल का मुख्यालय पेरिस के शहर लियोन्स में स्थित है। अगले प्रश्न की बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि कुंचिकल जलप्रपात कहाँ पाया जाता है? जो कुंचिकल जलप्रपात है कर्नाटक में पाया जाता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। कर्नाटक में कुंचिकल जलप्रपात है। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि कागज का आविष्कार कहाँ पर हुआ था? तो जो कागज का आविष्कार चीन देश में हुआ था, इसका राइट आंसर ए होगा। चीन देश में कागज का आविष्कार हुआ था। अगले प्रश्न की बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है निम्नलिखित गैसों में से कौन सी गैस पृथ्वी पर ग्रीन हाउस गैस के प्रभाव के लिए जिम्मेदार है? तो जो ग्रीन हाउस गैस होती है दोस्तों वो जलवाष्प और कार्बन डाइऑक्साइड होता है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। जलवाष्प और कार्बन डाइऑक्साइड एक ग्रीन हाउस गैस है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से किसे आरम कहा जाता है? तो आरम सोना को कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। सोना, सोना एक ऐसी धातु है जो प्राकृतिक अवस्था में स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है। सोना के शुद्ध कैरेट 44 होता है और सोना को जब आभूषण के लिए यूज किया जाता है तो उसका कैरेट 42 होता है। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है ओलंपिक में जिम्नास्टिक में परफेक्ट दस का स्कोर करने वाला पहला खिलाड़ी कौन था? तो जिम्नास्टिक में परफेक्ट दस का स्कोर करने वाला पहला खिलाड़ी नादिया कोम ने की थी। तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि अंतिम मुगल सम्राट कौन था? जो अंतिम मुगल सम्राट था बहादुर शाह था। तो इसका राइट आंसर डी होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा कि मुगल सम्राट की जो स्थापना बाबर ने किया था। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि दीन इलाही किसके द्वारा प्रचारित किया गया था? तो दीन इलाही का प्रचारक अकबर थे। तो अकबर दीन इलाही की स्थापना की थी। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है दोस्तों, ये जितने भी प्रश्न लिए गए हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से अन्य से एकदम भिन्न है उसे चुने। तो चेचक, खसरा, बुखार और मस्तिष्क ज्वार, इसमें से कौन अलग है? तो इसका राइट आंसर होगा डी, मस्तिष्क ज्वार। मस्तिष्क ज्वार इन सबसे भिन्न है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से ब्राजील की आधिकारिक भाषा का नाम क्या है? तो ब्राजील की जो आधिकारिक भाषा है वो पुर्तगाली है। तो पुर्तगाली ब्राजील का आधिकारिक भाषा है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि रात में आकाश में सबसे चमकीला तारा कौन सा है? तो रात में आकाश में सबसे चमकीला तारा सीरियस ए है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि एक ग्लेशियर में गहरी दरार को क्या कहा जाता है? तो एक ग्लेशियर में गहरी दरार को क्रेवासे कहा जाता है। तो क्रेवासे एक ग्लेशियर में गहरी दरार को कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसको आप याद रखिएगा कि सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? तो जो सीमांत गांधी है वो खान अब्दुल गफ्फार को कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। खान अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी कहा जाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि क्वींसबेरी नियम नामक कोड का अनुकरण किस खेल में किया गया था? क्वींसबेरी नियम नामक कोड का अनुकरण मुक्केबाजी में किया गया था। तो इसका राइट आंसर सी है। मुक्केबाजी में क्वींसबेरी नियम नामक कोड का अनुकरण किया गया था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, अगला प्रश्न आपका है कि किस देश में, किस देश ने फुटबॉल विश्व कप का खिताब सबसे अधिक बार जीता है? तो ब्राजील ने फुटबॉल का विश्व कप खिताब सबसे अधिक बार जीता है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। ब्राजील फुटबॉल का विश्व कप खिताब सबसे अधिक बार जीता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से थाईलैंड की मुद्रा कौन सी है? जो थाईलैंड की मुद्रा है वो बात है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। इसके साथ आप याद रखिएगा दोस्तों कि युआन चीन देश की मुद्रा है और रुपया भारत की है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों इसमें जितने भी प्रश्न देंगे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इन सब प्रश्नों का आप याद रखिएगा। एक सौ चौंतीसवां प्रश्न, इनमें से कौन सी गणित विषय पर लिखित एक मध्ययुगीन भारतीय पुस्तक है? तो गणित विषय पर लिखित एक मध्ययुगीन भारतीय पुस्तक लीलावती है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। लीलावती गणित विषय पर लिखित एक मध्ययुगीन भारतीय पुस्तक है। अगले प्रश्न की बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि एक कंपैक्ट डिस्क में किस तकनीकी का इस्तेमाल किया जाता है? तो एक कंपैक्ट डिस्क में लेजर तकनीकी का इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है दोस्तों, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि प्रत्येक एग्जाम में कई बार रिपीटेड हो चुके हैं कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है। जो विश्व पर्यावरण दिवस है पाँच जून को मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। अगले प्रश्न की बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? तो यूनेस्को का जो मुख्यालय है पेरिस में है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। तो पेरिस में यूनेस्को का मुख्यालय है। अगले प्रश्न की बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि हवा के परागकण को क्या कहा जाता है? तो हवा के परागकण को एनिमोफिली कहते हैं। तो एनिफिली, ए, एनिमोफिली हवा के परागकण को कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि शब्द टी किस खेल के साथ जुड़ा है? तो शब्द टी गोल्फ से जुड़ा है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? तो भारत का राष्ट्रीय गीत बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था, तो इसका राइट आंसर बी होगा। बंकिम चंद्र चटर्जी ने भारत का राष्ट्रीय गीत लिखा है। अगले प्रश्न पर और बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि मानव शरीर का एकमात्र अंग जो पुनः विकसित पुनः सृजित हो सकता है। तो मानव शरीर का एकमात्र अंग जो पुनः विकसित पुनः सृजित हो सकता है, तो इसका राइट आंसर जिगर होगा। इसका राइट आंसर सी है। तो जिगर मानव शरीर का एकमात्र अंग है जो पुनः विकसित पुनः सृजित हो सकता है। अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि मानव शरीर में लैंगरहैंस के आइलेट कहाँ पाए जाते हैं? मानव शरीर में लैंगरहैंस के आइलेट अग्न्याशय में पाए जाते हैं, तो इसका राइट आंसर बी होगा। अग्न्याशय में लैंगरहैंस के आइलेट पाए जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से कार्बनिक यौगिकों में हमेशा क्या मौजूद होता रहता है? कार्बनिक यौगिकों में सबसे अधिक मात्रा में कार्बन पाया जाता है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। कार्बन को सी के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, इसे भी याद रखिएगा। अगले प्रश्न की बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि ग्रेनाइट किसका एक उदाहरण है? तो ग्रेनाइट अगण्य चट्टान का उदाहरण है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। तो अगण्य चट्टान का उदाहरण ग्रेनाइट है। अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि पंच कार्ड को भी कहा जाता है, पंच कार्ड को क्या कहा जाता है? तो पंच कार्ड को होलरिथ कार्ड कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर ए होगा, होलरिथ कार्ड को पंच कार्ड भी कहा जाता है। अगले प्रश्न के ऊपर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि किस क्रांतिकारी ने खुद से मौत को गले लगाया था? तो भगत सिंह, इसका राइट आंसर सी होगा, भगत सिंह ने खुद को मौत को गले लगाया था। चलिए अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि इनमें से किस योगदान के लिए एडवर्ड जेनर प्रसिद्ध है? इनमें से एडवर्ड जेनर टीका के लिए प्रसिद्ध है, क्योंकि एडवर्ड जेनर ने टीका की खोज की थी, तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। दोस्तों इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न, किस भारतीय राजा ने पूर्व एशिया के कुछ हिस्से के जीतने के लिए नौसैनिक शक्ति का इस्तेमाल किया था? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। किस भारतीय राजा ने पूर्व एशिया के कुछ हिस्सों को जीतने के लिए नौसैनिक शक्ति का इस्तेमाल किया जाता? तो राजेंद्र चोल ने। तो राजेंद्र चोल ने पूर्व एशिया के कुछ हिस्सों को जीतने के लिए नौसैनिक शक्ति का इस्तेमाल किया था। इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश बंदरगाह विहीन देश है? तो बंदरगाह विहीन देश कजाकिस्तान है। तो कजाकिस्तान में एक भी बंदरगाह नहीं पाया जाता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि मधुबनी चित्रकला शैली किस राज्य से संबंधित है? जो मधुबनी चित्रकला है वो बिहार राज्य से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि दुनिया का सबसे बड़ा गैर ध्रुवीय रेगिस्तान कौन सा है? दुनिया का सबसे बड़ा गैर ध्रुवीय रेगिस्तान सहारा रेगिस्तान है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास को किया गया था, तो इसका राइट आंसर सी होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण उन्नीस को उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, जबकि भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 में हुआ था। इसको आप याद रखिएगा, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे उसके ऊन फाइबर के लिए पाला जाता है? तो निम्नलिखित में से किसे ऊन फाइबर के लिए पाला जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा अल्पाका। अल्पाका को ऊन फाइबर के लिए पाला जाता है। दोस्तों यहाँ पे आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं, जो उनतीस तीन दो हज़ार सोलह को पूछे गए प्रश्न है। दोस्तों इस तरह का वीडियो प्राप्त करने के लिए आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.